हेलो दोस्तों, नमस्कार, सत श्री अकाल। एक बार फिर आपका स्वागत है आपके ही चैनल में जिसका नाम है Gymhelife। दोस्तों, बहुत सारे क्वेश्चन आए कि हम कौन से सप्लीमेंट लें, कौन सा प्रोटीन लें और जिससे हमारी बॉडी जल्दी डेवलप हो, मसल जल्दी डेवलप हो, मसल का साइज़ बड़ा हो। तो ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन आए और उन क्वेश्चंस का आंसर मैं आपको देने की कोशिश कर रहा हूं इस वीडियो में। तो कौन सा सप्लीमेंट खाएं, कौन सा ना खाएं, ये मैं किसी भी लिटरेचर को पढ़कर या कोई भी थ्योरेटिकली बात अगर आपसे करूंगा तो वो वीडियो लंबा हो जाएगा और आप सभी का जो एक सुनने की कैपेसिटी है यूट्यूब पर वो बहुत कम है और आप इस वीडियो को दिल से सुन नहीं पाएंगे। तो मैं अपना प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस आपको बताऊंगा कि मैं सप्लीमेंट कौन से खाता था और पिछले 5 साल से कौन से सप्लीमेंट खा रहा हूं और मेरी बॉडी क्वालिटी क्या है। दोस्तों, मैंने रेगुलर 25 से 30 साल बॉडी बिल्डिंग की। 25 साल मैं इसलिए कह रहा हूं कि उसमें से 5 साल की अगर छुट्टियां हों ऑफ एंड ऑन तो 23, 24 या 25 साल मैंने रेगुलर ट्रेनिंग की है विदाउट कोच, और बहुत सारे कंपटीशन भी मैंने पार्टिसिपेट किया है। कंपटीशंस में अपनी वेट कैटेगरी में मैं फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ तक मैं आता रहा हूँ और कोई बड़ी चैम्पियनशिप मैंने नहीं लड़ी या पार्टिसिपेट नहीं किया। मिस्टर पंजाब तक ही मैंने पार्टिसिपेट किया है। और अगर सप्लीमेंट की बात करते हैं, इस वीडियो का जो मेन टॉपिक है दोस्तों, पहले तो आपको डिसाइड करना पड़ेगा कि आप किस मोटिव के लिए जाते हैं। अगर तो आप बॉडी बिल्डर हैं तो सप्लीमेंट बिल्कुल खाना चाहिए, फिर भी कौन से ज़रूरी हैं वो एक बॉडी बिल्डर जो सप्लीमेंट यूज़ करता है उस पर एक अलग वीडियो बनाऊंगा मैं। और ये वीडियो ख़ास उन लोगों के लिए है जो लोग एक नॉर्मल पर्सन है और अपनी फिटनेस के लिए जिम जाते हैं, जिन्होंने सिर्फ अपने आप को हेल्दी रखना है, तो वो कौन से सप्लीमेंट लें या उनको कौन से सप्लीमेंट लेने चाहिए या उनको सप्लीमेंट नहीं लेने चाहिए, इस टॉपिक पे मैं बात करूंगा। वीडियो बहुत मैं छोटी बनाऊंगा, क्यों? क्योंकि हर किसी के पास टाइम कम होता है और वो कम समय में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहते हैं और मैं वही कोशिश कर रहा हूं कि आपको कम समय में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन दूं। दोस्तों, जब मैं रेगुलर एक्सरसाइज जाता करता था, जिम जाता था, तो मैं सप्लीमेंट अपने जो थे वो अमीनो एसिड, क्रेटेन और प्रोटीन सिर्फ एक स्कूप मैं लेता था। बाकी जो मेरी प्रोटीन की या गुड फैट की, कार्बोहाइड्रेट की, मल्टीविटामिन, माइक्रोन्यूट्रिएंट्स, मिनरल्स, ये सभी मैं डाइट से, नेचुरल डाइट से या मल्टीविटामिन के कैप्सूल मैं यूज़ करता था। अब बात करूं मैं पिछले 5 सालों की, अब मैं बिल्कुल जिमिंग नहीं करता, योगा करता हूँ और जिम कभी कभार हफ्ते में 2 या 3 बार मैं जाता हूँ सिर्फ अपने मसल्स को टोन अप करने के लिए। तो मैं क्या करता हूँ, मैं नेचुरल डाइट ही खाता हूँ। जो घर में दाल सब्जी बनती है, सैलड और curd, yogurt, cheese, milk, fat free milk. वैसे मैं गाय का दूध पीता हूँ, साहिवाल का, उसके क्या बेनिफिट हैं, कहाँ से मैं लाता हूँ, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। <clears throat> और मैं आपको पिछले 5 साल मैंने बिल्कुल कोई सप्लीमेंट नहीं लिया। मेरी बॉडी जो क्वालिटी है, बॉडी का साइज़ थोड़ा सा कम हुआ है, मगर जो मेरी मसल की जो क्वालिटी है वो सेम है, उसमें कोई ज़्यादा बदलाव नहीं आया। हाँ, फैट और वेट गेन मैंने ज़रूर किया है, वो मेरी गलतियों के कारण हुआ है, क्योंकि मैं दिन में चाय 5-6 कप कर दिए तो 6-7 चम्मच मेरे अंदर शुगर जा रही है। और थोड़ा सा कभी किसी के पास गेट टुगेदर गए, थोड़ा सा फास्ट फूड थोड़ा सा खा लिया, तो वो बूंद बूंद करके सागर भर जाता है। तो उसके कारण जो मेरे वेट गेन हुआ और जो मेरा फैट है वो बढ़ा, बेली फैट बढ़ा। तो मेरी लाइफ में जो मेरा पेट है कभी भी 36 इंच नहीं हुआ, तो जो आज 36 इंच है। पर कहने का क्या मतलब है, अगर आप नॉर्मल पर्सन हैं, नॉर्मल जिम गोइंग पर्सन हैं, आपने कोई कंपटीशन नहीं लड़ना, कोई बॉडी बिल्डिंग नहीं करनी, तो आपको सप्लीमेंट पैसे ख़राब करने की कोई ज़रूरत नहीं है। सिर्फ और सिर्फ अगर आप इंटरेस्टेड हो तो सिर्फ क्रेटेन 2 से 3 ग्राम पर डे आप खा सकते हो और आपको कोई सप्लीमेंट खाने की ज़रूरत नहीं है। होम डाइट को मैनेज करके एक कंपाउंड कम्प्लेक्स डाइट को बनाकर कुक कर कर आप अगर खाते हो तो उसी डाइट में, उसी मील में आपको good protein, good carbohydrate, good fat और अमीनो एसिड, ये सभी का कॉम्पोजिशन, इंग्रेडिएंट्स आपको उस डाइट में मिलेंगे, जिससे आपका मसल धीरे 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 डेवलप होगा। तो अब मैं आपको थोड़ी सी अपनी बॉडी की क्वालिटी दिखाता हूँ, जो 5 साल मैंने कोई सप्लीमेंट नहीं लिया, बहुत ज़्यादा कोई एक्सरसाइज नहीं की, हफ्ते में 1 या 2 दिन मैं पहले 3 साल तो मैंने एक्सरसाइज की ही नहीं, और लास्ट 2 ईयर से मैं योगा और हफ्ते में 2 दिन मैं अपना जिम वर्कआउट बहुत बहुत थोड़ा करता हूँ। तो मेरी बॉडी क्वालिटी वही सेम है, कोई मेरे साइज़ में कोई मसल की शेप में फ़र्क नहीं पड़ा, मैं कोई सप्लीमेंट नहीं ले रहा हूँ। तो ये सिर्फ दिखाने का मतलब, प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस बताने का, दिखाने का मतलब ये है कि आप किसी भी छलावे में, किसी भी धोखे में ना रहें कि सप्लीमेंट से बॉडी बनती है। बॉडी बनती है आपकी होम डाइट से। अगर आपकी डाइट में proper protein, proper carbohydrate, proper good fat, vitamins, minerals, micronutrients हैं तो आपकी बॉडी खुद ब खुद एक अच्छी शेप ले लेती है। तो अब मैं आपको अपनी बॉडी शो करके दिखाता हूँ। दोस्तों, पहले तो ये आप मेरे पेट का फैट देख लीजिए। ये मेरा पेट लाइफ में पहली बार 36 इंच हुआ, इतना मेरा पेट है। मगर उसके बाद भी अगर आप देखो तो एब्स वहीं पड़े हैं। सिर्फ 2 महीने अगर मैं मेहनत करूंगा तो मेरे एब्स जो है वो निकल जाएंगे। अब चेस्ट की जो क्वालिटी है, बॉडी की क्वालिटी है, बाइसेप्स की, शोल्डर्स की, और वो सारी क्वालिटी वहीं की वहीं है। तो कहने का मतलब ये है कि अगर मैं आपको दिखाऊं तो बाइसेप्स की, एब्स की, चेस्ट, वो आपकी कहीं नहीं जाती। कहने का मतलब क्या है कि अगर आप होम डाइट से अपनी बॉडी को प्रिपेयर करते हैं, बनाते हैं, बेस अच्छा है, अगर किसी भी स्टडी का, किसी भी बिल्डिंग का बेस अच्छा है तो ही आप लॉन्ग टर्म उस गेम को कर सकते हैं और अपनी बॉडी को प्रिपेयर कर सकते हैं। तो सप्लीमेंट जो है वो सिर्फ बॉडी बिल्डर्स के लिए है। जो एक नॉर्मल पर्सन अपनी बॉडी को इम्प्रूव करने के लिए जिम जाता है वो अच्छी होम डाइट खाए, उसी पे मैं जोर देता हूँ। मैंने कभी भी किसी भी अपने स्टूडेंट्स को, बच्चों को सप्लीमेंट की तरफ, स्टीरॉयड की तरफ नहीं धकेला या उनको ये गलत गाइडेंस नहीं दी। यही मेरी मोनोपोली है, यही मेरी एक पहचान है अपने होम टाउन में। तो मैं ये नहीं कहता कि अननेसेसरी BCAA लो, आप प्रोटीन लो, ये सप्लीमेंट लो, वो सप्लीमेंट। जब तक आपकी होम डाइट प्रॉपर 4 और 4-5 मील प्रॉपर कॉम्पोजिशन वाले नहीं हैं तो आप अपनी बॉडी को एक लिमिट तक मेंटेन करके नहीं रख सकते। तो ये जो फैट है ये सिर्फ मेरी गलत खाने के कारण है। शुगर इनटेक थोड़ी सी पिछले एक साल से ज़्यादा है, स्वीट्स आ गई वो खा ली, नहीं तो पिछले मैंने 30 साल से बाहर का फूड नहीं खाया, कोई ज़्यादा स्वीट्स नहीं जो घर में बनते हैं। और उसके बाद भी आप अगर देखेंगे तो शेप कभी ख़राब नहीं हुई, क्योंकि वो जो 30 साल का मेहनत है, 30 साल की जो डाइट के ऊपर कंटिन्यू कंसंट्रेशन है, वो मैंने कभी ख़राब नहीं की और आज भी नहीं करता। तो ज़्यादा से ज़्यादा मैं घर का खाना ही खाता हूँ, फास्ट फूड मैं बिल्कुल नहीं खाता। कभी वंस अ मंथ कभी खा लिया, वो भी आधा समोसा कभी खा लिया या पिज़्ज़ा के एक दो स्लाइस ले लिए, वो खाने के बाद भी मेरा पेट उसको एक्सेप्ट नहीं करता, इंडाइजेशन हो जाती है, पेट में गैस बन जाती है। घर का खाना मैं 4 चपातियाँ 5 खा लूँ, 6 खा लूँ, मेरा पेट नहीं ख़राब होता। क्यों? क्योंकि मैंने बाहर का खाना कभी खाया ही नहीं। अगर खाना खाता भी हूँ तो होटल में मैंने एक दाल लेनी है, 2-3 चपातियाँ खानी है, सैलड खाना है, एक प्लेट कर्ड खाना है, that's it. अगर मैं आउट ऑफ सिटी होता हूँ, आउट ऑफ होम होता हूँ, तो ये मेरा लाइफस्टाइल है दोस्तों। इसलिए मेरी गुजारिश यही है कि सबसे पहले आप अपनी होम डाइट पर कंसंट्रेट करें और protein intake, carbohydrate, good fat, इसका एक कॉम्पोजिशन बनाकर कंपाउंड डाइट कैसे बनती है, कैसे उसको बनाते हैं, वो सीखें, समझें। वो अगर आप क्वेश्चन करेंगे तो मैं आपको कुकिंग कर कर वो भी दिखाऊंगा, बताऊंगा। ये भी कोई ज़रूरी नहीं है कि अगर आप नॉन वेजिटेरियन हो तो बॉडी जल्दी बनेगी, अगर आप वेजिटेरियन हैं तो बॉडी नहीं बनेगी। ऐसा कोई लॉजिकली कोई ऐसा थ्योरी नहीं है। आप चाहे वेजिटेरियन हो चाहे नॉन वेजिटेरियन हो, बॉडी क्वालिटी सभी की सेम, आपके हार्डवर्क, आपकी एक्सरसाइज पर, आपके ईटिंग हैबिट्स पर डिपेंड है। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी तो आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ बताएं इस वीडियो के बारे में और उनको ये समझाएं कि गलत फहमी में, छलावे में आप ठगे ना जाएं, तो जिससे आपका पैसे का नुकसान हो, आपकी हेल्थ का नुकसान हो। तो दोस्तों फिर मिलेंगे नई वीडियो नए टॉपिक के साथ, तब तक दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।